27 फरवरी 2002 को एक जगन्य अपराथ गोद्रा रेल्वे स्टेशन के उपर हुआ जब सावर्मती एक्सपेस ट्रेन को बहुत सारे लोगों ने एक एबीन के पास रोख कर पत्राव किया गया और वहां डिब्य में आग लगाई गई और डिब्य में आग लगाने के वज़े से उनसाथ 59 कार सेवक्ष को डेथ हो गई और बाकी के 48 लोगों को गंभीर इजाब हुई और उसके कराण गोद्रा रेल्वे स्टेशन में उनके विरूत में केस दाखिल हुआ इस केस में जिसमें रफीक हुसेन भटूब नाम का एक अपरादी जो 19 साल तक फरार था जो अपने घर पे नहीं आ रहा था वो भी 472-3 से चार्शीट के अंदर एप्सकॉर्णिंग एक्यूस्ट की तरह से सामिल था उसके सामने भी केस चालू था और गुद्रा पुलिस ने उसको पकड़ कर SIT के हवाले किया और SIT ने उनके सामने चार्शीट दाखिल करके और केस सेसन्स कोट में दाखिल किया सेसन्स कोट ने सभी डॉक्यमेंट्स और सभी विट्नेश का जाए जा लिया और विट्नेश को एनलिस करने के बाद आज गुद्रा एडिशन सेशने जर्ज साहाम ने रफिक उसें बट्तू के सामने कॉंस्परिसी विद मर्डर और 307 माना गया है और उसके उसको लाइब इंपिजय मेटिकी सजादी कही है